पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम baat apne desh ki। यूं तो देश में तमाम तरह के मुद्दे ज्वलंत हैं और उन मुद्दों के बीच कुछ ऐसी बातें भी होती है जिनका भी जनता के बीच पहुंचाना आवश्यक हो जाता है। हालांकि बार बार वो जो बातें हैं, वो मुद्दा है, वो जनता के बीच रहता है, पर वो मुद्दे विशेष हैं, ये बताना भी जानकारी देना आवश्यक होता है। और ये हम सब खबरनवीसों का कर्तव्य है कि कोई भी डेट, कोई भी सन या कोई भी बार या कोई भी ऐसा दिन का महत्व होता है तो उसको भी आम जनता तक पहुंचाए कि यहाँ इस डेट का भी एक महत्व है, इस दिन का भी एक महत्व है, इस साल का भी एक महत्व है और इस समय का भी एक महत्व है। क्योंकि काल चक्र में समय, दिल, साल और डेट, दिनांक सबका एक अपना महत्व होता है। मुद्दों की बात करूं तो इस समय देश में महंगाई का मुद्दा जो लगातार विपक्ष के निशाने पर है, और विपक्ष लगातार खासतौर से आम आदमी पार्टी और कांग्रेस दोनों ही राजनीतिक दल इस समय महंगाई को लेकर सरकार को घेरने का प्रयास कर रहे हैं और जिसको लेकर लगातार प्रदर्शन भी हो रहा है और प्रदर्शन भी आज भी हुआ था। और ये प्रदर्शन कांग्रेस की जो राष्ट्रीय महासचिव है प्रियंका गांधी की अगुवाई में हुआ और बड़े स्तर का प्रदर्शन रहा। पर जो हमारा मुद्दा है वो मुद्दे से अलग है और हमारा मुद्दा है, मुद्दा क्या जानकारी बोल सकते हैं, और वो जानकारी है ऐतिहासिक दिन, ऐतिहासिक तारीख। और आज हम बात करने वाले हैं ऐतिहासिक तारीख 5 अगस्त की, कि 5 अगस्त को ऐतिहासिक क्यों बना दिया गया। यूं तो 5 अगस्त कोई बहुत बड़ी एक ऐसी तारीख नहीं, सामान्य तारीख ही है, पर इस 5 अगस्त की हम जानकारी की बात करेंगे तो कई तमाम कीर्तिमान इस 5 अगस्त को हुए। 5 अगस्त में 1991 में लीला सेठ को दिल्ली हाईकोर्ट में जज बनने वाली पहली जज बनी। 5 अगस्त ही वो डेट है जिसको लेकर जनता को कुछ नया होने का इंतजार भी रहता है। 5 अगस्त वो डेट है जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने दोनों कार्यकालों में कुछ खास किया। 5 अगस्त ही वो डेट है जहां पर जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने की संकल्प लिया गया, बात कही गई। और 5 अगस्त ही वो तारीख है जिस पर 500 साल से चल रहे विवाद को पटाक्षेप करते हुए उस विवाद का यहाँ पर पटाक्षेप हुआ था। 5 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि मंदिर का जो मंदिर बन रहा है उसका शिलान्यास किया था।
5 अगस्त को ही 1980 में ही चाँद पर पहली बार कदम रखने वाले नील आर्मस्ट्रांग का जन्म हुआ। 5 अगस्त इसलिए महत्वपूर्ण हो गया है कि 5 अगस्त में कुछ ऐसे काम भी हो गए हैं जो अब तक केवल केवल किताबों में थे, अब तक केवल और केवल सपनों में थे, अब तक केवल और केवल चर्चाओं में थे। जी हाँ, 5 अगस्त में काम तो कई हुए, पर कुछ काम ऐसे हैं जिनका जिक्र करना आवश्यक हो जाता है और उसी का जिक्र हम कर रहे हैं कि 5 अगस्त को हमारे देश में जो अनुच्छेद 370 था, जो कि जम्मू कश्मीर में लगा हुआ था, उसको हटाने का संकल्प लिया गया, उसको हटाने की बात कही गई और बाद में वो हटाया गया। उस अनुच्छेद हटने के बाद जम्मू कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया गया, लद्दाख और जम्मू कश्मीर। इसके बाद कश्मीर में जो भी नियम कायदे थे वो बदले गए, चाहे नौकरी को लेके, चाहे ज़मीन खरीद को लेके, चाहे व्यापार को लेके, चाहे स्वतंत्रता को लेके और चाहे वहाँ पर विकास की परियोजनाओं को लेके। तमाम तरह की जो समस्याएँ होती थी, जब वहाँ पर अनुच्छेद 370 लगा हुआ था, पैंतीस ए लगा हुआ था, उसके चलते कई ऐसी बड़ी परियोजनाएँ होती थी, तमाम ऐसे विकास के काम होते थे जो वहाँ पर नहीं हो पाते थे और उसके हटने के बाद वो काम होने शुरू हो गए। और आंकड़े भी बड़े अच्छे हैं। आंकड़े ऐसे अच्छे बता दूँ आपको कि अगर जब 5 अगस्त 19 में इसकी बात कही गई थी, हटाया गया था, उसके बाद से लेकर अब तक अगर हम बात करें तो जम्मू कश्मीर में हजारों की संख्या में लोगों को नौकरियाँ दी गई। वहाँ पर ऐतिहासिक परियोजनाएँ चल रही हैं, वहाँ पर लोगों को सशस्त्र सेवा दलों में शामिल किया जा रहा है, वहाँ पर लोगों ने बुराई का रास्ता छोड़कर जो विकास की मुख्य धारा में आने का काम किया है। वहाँ पर लोग समझ सकते हैं कि स्वतंत्रता क्या होती है और हम भारत के ही अंग हैं, हम भारत के ही राज्य हैं, भारत के ही प्रदेश हैं और भारत की जो भी सुविधाएँ होती हैं, देश की जो भी अच्छी योजनाएँ होती हैं, जो भी अच्छी बातें होती हैं, विकास के संकल्प होते हैं, वो भी हमारे ही देश में ही में लागू होते हैं और पूरे वो कश्मीर में भी लागू हो रहे हैं। और व्यापार से लेके ज़मीन को खरीदने से लेके और तमाम तरह के जो निर्णय जो कि वहाँ पर रुके हुए थे, उन सबको खोलने का प्रयास हुआ। उसके बाद जो दूसरा मैंने आपको मुद्दा बताया कि 500 साल, चार सौ अंठानवे साल, लगभग लगभग 500 साल से एक मामला वो चला आ रहा था। वो मामला चला चलते चलते जब सुप्रीम कोर्ट ने उस मांग मामले पे अपना फैसला दिया और फैसले के बाद 5 अगस्त 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या में जाकर राम मंदिर का शिलान्यास किया, शुरुआत की, नींव भरी और अपने जब शुरुआत हुई थी 2014 में जब संकल्प लेके आए थे तो bjp के प्रमुख तीन संकल्प होते थे। एक संकल्प था, वो था आपका जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाना। दूसरा जो महत्वपूर्ण मुद्दा था वो था राम मंदिर का निर्माण। भाई उनका कहना था भाई अगर हम प्रयास करेंगे, अगर चीज़ें रहेंगी तो जल्दी इस मामले का पटाक्षेप भी हो, क्योंकि इस मामले पर हमेशा से राजनीति होती आई है और ख़ासतौर से उत्तर प्रदेश में ये राजनीति का केंद्र रहा है और तमाम तरह के वादे, तमाम तरह की घटनाएं राम मंदिर और बाबरी विध्वंस को लेकर होती रही। उसके बाद फिर जब इस मामले का पटाक्षेप हुआ तो सबने राहत की सांस ली और अभी मंदिर निर्माण चल रहा है। हालांकि जो तीसरा संकल्प और था वो था समान नागरिक संहिता वाला, यूनिफॉर्म सिविल कोड। हालांकि यह अभी संकल्प में है, पर जब से सत्ता में आई है bjp केंद्र की, तब से दो संकल्प पूरे हो चुके हैं और तीसरे संकल्प की यहाँ पर चर्चा हो रही है। और जैसी सरकार प्रयास कर रही है, जिस तरह से उसका राज्यसभा में, लोकसभा में बहुमत है, तो उम्मीद कर सकते हैं कि इस पर भी आने वाले दिनों में कोई बड़ा फैसला होगा। अब ये फैसला 5 अगस्त को होगा या अन्य किसी तारीख इस फैसले की साक्षी बनेगी, वो फिलहाल भविष्य के गर्भ में छुपा हुआ है। पर चूंकि 5 अगस्त को इतने बड़े-बड़े ऐतिहासिक निर्णय हुए, तो निश्चित रूप से इस 5 अगस्त की तारीख को लोग याद रखना चाहते हैं। और यहाँ तक की स्थिति यह है कि जब 5 अगस्त आता है तो जनता भी सोचती है और मंत्री भी सोचते हैं और जो bjp के अंग हैं विपक्षी भी सोचते हैं कि आज ऐसा ना जाने क्या हो सकता है। यह उनकी चर्चा का विषय होता है कि 5 अगस्त है, ऐतिहासिक है, कई बड़े फैसले हुए हैं, तो ऐसा ना हो कि फिर कोई फैसला दिया जाए जनता के लिए, किसके लिए, जिसके जो उसका जो परिणाम है बड़ा दूरगामी होता है। 5 अगस्त 2021 को उत्तर प्रदेश में भी कुछ अलग हुआ था। यहाँ पर अन्न महोत्सव की शुरुआत हुई थी, जिसके तहत 15 करोड़ लोगों को राशन देने की बात की गई थी। तब से लगातार अनवरत चल रहा है और जिसकी शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की थी। इसके अलावा 5 अगस्त 2018 को उत्तर प्रदेश में 9 मेडिकल कॉलेज का शिला, जो शिलान्यास हुआ था, लोकार्पण हुआ था, वो भी प्रधानमंत्री मोदी द्वारा किया गया था। ये उत्तर प्रदेश की है। और साथ ही साथ 5 अगस्त को हमारे देश के जवानों द्वारा सर्जिकल स्ट्राइक भी की गई थी। हालांकि सर्जिकल स्ट्राइक बहुत बड़ी नहीं थी, एयर स्ट्राइक की बराबर नहीं थी, पर यहाँ पर दुश्मनों के सात बंकरों को नष्ट कर दिया गया था। जो दुश्मनों के साथ जो लॉन्च पैड थे उनको नष्ट कर दिया गया था। तो ये सर्जिकल स्ट्राइक भी 5 अगस्त को की गई थी।
वो देश जो हमेशा शांति और समझौते में भरोसा करता है, वो देश जो विकास की बात करता है, वो देश जो आपसी सौहार्द की बात करता है, उस देश में जब कोई अन्य पड़ोसी देश आंख उठाता है या हमारे यहाँ के निर्दोष लोगों को मारता है और या हमारे देश के जो निर्दोष सुरक्षा बल है उनके साथ गलत करता है, उनको अलग-अलग हमलों में वहाँ पर जो एजेंसियाँ हैं, वहाँ के जो लोग हैं या जो वहाँ के आतंकवादी संगठन है जिनके द्वारा उनको पोषित किया जा रहा है, जब वो लोगों को मारते हैं तो फिर सर्जिकल स्ट्राइक, एयर स्ट्राइक जरूरी हो जाती है। और वो किसी भी देश का संवैधानिक अधिकार भी है कि अगर अपने देश की सुरक्षा करनी है, अपने देश के निवासियों को बचाना है और अपने देश की अखंडता को मजबूत रखना है, तो अगर मौका पड़ेगा तो हम स्ट्राइक करेंगे। स्ट्राइक की गई, सर्जिकल स्ट्राइक भी की गई और एयर स्ट्राइक भी की गई। 5 अगस्त को मैंने आपको बताया कि दिल्ली में पहली बार लीला सेठ दिल्ली हाई कोर्ट की पहली महिला जज बनी। अब तक ऐसा नहीं था। देश के इतने वाले इतिहास में अब तक दिल्ली हाई कोर्ट में कोई भी महिला जज नहीं हुई थी और 5 अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे को लीला सेठ दिल्ली हाई कोर्ट की पहली महिला जज बनी थी। 5 अगस्त की तारीख अद्भुत है। 5 अगस्त को यूपी में अन्न महोत्सव शुरू हुआ। 5 महोत्सव 2021 को यूपी में 9 मेडिकल कॉलेज का लोकार्पण हुआ PM modi द्वारा। और 5 अगस्त 2018 को एक चीज और आपको बता दूं कि मुगल सराय स्टेशन का नाम बदलकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन रख दिया गया। हालांकि जो नाम बदलने की परंपरा है जो जो एक चल रही है वो तो अनवरत चल रही है, पर यह बताना कि 5 अगस्त 2018 को उसी डेट को मुगल सराय का नाम बदलकर दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन रख दिया गया। ये भी 5 अगस्त 2018 को ही पूर्ण हुआ था। इसलिए 5 अगस्त की तारीख को मैंने आपको इसमें याद दिलाया। इसीलिए 5 अगस्त को आम जनता को कुछ नया होने का इंतजार रहता है कि आज कौन सी घोषणा कर दी जाए, हो सकता है जनता के भले के लिए हो या कोई योजना के लिए हो या किसी दूरगामी प्रभाव के लिए हो। और जनता के साथ साथ विपक्ष भी सोचता है कि ऐसा आज 5 अगस्त है, ऐसा कुछ हो सकता है। 5 अगस्त विश्व परिदृश्य पे भी बड़े महत्व रखने वाला है, क्योंकि 5 अगस्त को एक बात में ऐतिहासिक नहीं कहेंगे कि 5 अगस्त 1945 में अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा पर परमाणु बम से हमला किया था। यह ऐतिहासिक नहीं है कि बड़ी संख्या में लोग इससे मारे गए थे और बड़ी संख्या में लोग हताहत हुए थे और उसका दूरगामी प्रभाव जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पे अगले 20 साल तक देखने को मिला था। अगले 20 साल तक वहां पर बच्चे अपंग पैदा हुए। अगले 20 साल तक वहां पर लोगों ने कितना संघर्ष किया, ये जापान का हिरोशिमा और नागासाकी क्षेत्र जानता है और जापान जानता है। विश्व युद्ध हुआ, उसका परिणाम भुगता और परिणाम ज्यादातर भुगता जापान ने, जब परमाणु बम से हमला अमेरिका ने वहां पर किया।
ऐतिहासिकता हर चीज की होती है, पर ऐतिहासिकता जब अच्छी होती है तो उस ऐतिहासिकता का एक मूल्य होता है, एक महत्व होता है और सभी लोग उस ऐतिहासिकता को समझ सकते हैं, उसके महत्व को समझ सकते हैं। पर जब ऐतिहासिकता गलत होती है, ऐतिहासिकता खराब विषय को लेकर होती है, ऐतिहासिकता खराब कर्म को लेकर होती है, तो निश्चित रूप से वो ऐतिहासिक नहीं हो पाता। पर यहाँ पर चर्चा का विषय इसलिए था, इसे मैंने आपको बताया कि 5 अगस्त 1945 को अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा पर परमाणु बम से हमला किया था। और 5 अगस्त की वो तारीख है 2011 में जब नासा के वैज्ञानिकों ने बताया था कि मंगल ग्रह पे पानी है। ये विश्व परिदृश्य की घटना है। अगर भारत की घटनाओं की बात करूं तो मैंने आपको बताया कि अन्न महोत्सव भी शुरू हुआ और जो सपना हिंदुस्तान का अधिकांश आबादी देखती चली आ रही थी अनुच्छेद 370 को हटाने का, वो सपना पूरा हुआ 5 अगस्त 2019 को। इसके बाद वो सपना जो हर बात की, हर इंसान, हर जनता की जबान पे था, हर देश में हमारे, वो था राम मंदिर, जिसको लेकर राजनीति हुई, केंद्र की राजनीति हुई, उत्तर प्रदेश की राजनीति, सरकारें बनी और सरकारें गईं। ये वो मुद्दा था। उस मुद्दे का भी 5 अगस्त को पटाक्षेप होने के बाद शिलान्यास किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा अयोध्या में। इसलिए मैंने आपको बताया कि 5 अगस्त कितना महत्वपूर्ण मुद्दा रहा। इस मुद्दे की पटकथा की शुरुआत यूं तो बहुत पहले होती है, ये फैसला 2019 में ही आ जाता है। वो अलग बात है कि नवंबर 2019 में फैसला आता है और 5 अगस्त 2020 में इसकी शुरुआत होती है। पर चूंकि एक विशेष डेट है और जो भी ऐतिहासिक काम भारतीय जनता पार्टी सरकार द्वारा जो केंद्र में है 2014 से उसके द्वारा किए गए, तो हम तो इसको विशेष ही मानेंगे कि 5 अगस्त को राम मंदिर का शिलान्यास भी किया गया और 5 अगस्त को सर्जिकल स्ट्राइक भी की गई और 5 अगस्त को 370 अनुच्छेद हटाने की बात कही गई, संकल्प लिया गया और 5 अगस्त को ही अन्न महोत्सव बनाया गया और 5 अगस्त को ही देश में आने वाले समय में और कितना नई नई बातें होती है, नए नए संकल्प लिए जाते हैं, वो भी देखना वाली बात होगी। क्योंकि ये मैं आपको मुद्दे बताया हूं, चाहे वो अनुच्छेद 370 की बात हो, चाहे मुद्दा आपका राम मंदिर निर्माण की बात हो, और चाहे मुद्दा यहां पर सर्जि-, सर्जिकल स्ट्राइक की बात हो, और चाहे मुद्दा यहां पर विशेष हो।
अभी जो bjp का तीसरा एजेंडा था मुख्य रूप से समान नागरिक संहिता यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड, उस पर ही फैसला आना है, उस पर ही विचार होना है। अभी हालांकि मुद्दा चर्चा में नहीं है, बीच में जरूर चर्चा में आया था, पर इस समय वो मुद्दा आने वाले समय में फिर उठाया जाएगा, क्योंकि जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है ये कई राज्यों में लागू भी है। गोवा में लागू है, गोवा में लागू किया गया है। और जब ये मुद्दा अभी कुछ समय पहले चर्चा में था तब कई राज्यों ने कहा भी था, bjp शासित राज्यों ने, कि हम यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करेंगे। हालांकि गोवा में जो सिविल कोड लागू है वो पुर्तगालियों के समय का है, वो अंग्रेजों के समय का है, इसलिए वहां पर अभी लागू है। हालांकि राज्य को ये अधिकार अभी प्राप्त नहीं है कि वो खुद अपने राज्य में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू कर पाए, उसके लिए भी केंद्र की मंजूरी लेनी जरूरी है। और इतनी जद्दोजहद से बेहतर होगा कि अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड केंद्र सरकार द्वारा लाया जाता है तो राज्यों को उसको लागू कराने में कोई समस्या नहीं होगी। चर्चा का विषय है। अब ये जो तीसरा एजेंडा bjp का रहा है, मैंने दो एजेंडे बता दिए, अनुच्छेद 370, राम मंदिर निर्माण, जो कि इनकी सोच थी कि हम इन पर काम जरूर करेंगे, और वो हुआ भी। और सुप्रीम कोर्ट के ऐतिहासिक फैसले के माध्यम से राम मंदिर निर्माण का काम भी पूरा हुआ। और इसके अलावा जो अनुच्छेद 370 है वो भी हटाया गया। अब यूनिफॉर्म सिविल कोड वो कब हटाया जाता है, क्या उसके लिए भी ऐतिहासिक 5 अगस्त की तारीख चुनी जाएगी या फिर और कोई अन्य तारीख पर विचार होगा, ये फिलहाल भविष्य बताएगा। पर एक बात साफ है कि ऐतिहासिक 5 अगस्त ऐतिहासिक बन चुका है और आने वाले समय में इस 5 अगस्त पर क्या-क्या उपलब्धियां, क्या-क्या विकास योजनाएं और क्या-क्या निर्णय लिए जाएंगे वो भविष्य घर में छुपा है, या सिर्फ सरकार जानती है कि आगामी 5 अगस्त को या अगले साल 5 अगस्त को या उसके अगले साल 5 अगस्त को क्या करने वाले हैं या क्या कुछ फैसले लेने वाले हैं। क्या उसी 5 तारीख को अपना फैसले की तारीख को बना, बनाया जाएगा या फिर अन्य कोई तारीख या अन्य कोई विशेष समय का हम इंतजार करेंगे। आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
जुर्म।